वेल्कम बैक टो माई चैनल एस्प्रेंट सुडान सो आज की जो वीडियो रहेगी यह सर्दार पतेल उनिवस्टी जो के मंदी द्वारा आई कुछ नोटिफिकेशन जो बीएड से रिलेटेड है उस पर रहेगी वीडियो पर आने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को जादा से जाधा करें और लाइक करें सो बात करते हैं आज की वीडियो की सो यहाँ पर जो है जो है बीट ने जो एस्पू के दवारugen जो रिलीज किया है जो नोटिफिकेशन है वो है इंटर कालेज जो माईग्रेशन है कि हमारी SPU ने जो है migration जो भी जिस भी college में आपको beard में आपको करवानी है उसके लिए जो form है वो यहाँ पर निकाल लिया है तो यहाँ पर आप सबसे पहले अगर आपको किसी college में beard के seat होगी और आपको वहाँ पर migration करवानी होगी जो किस सरदार पर टेल युनिवस्टी के अंडर होंगे तो आप करवा सकते हैं तो यहाँ पर यह जो form है यह offline भरा जाएगा तो यहाँ से आप यह download कर लें और इसकी जो fees रही है 500 रुपे रहेगी और यह जो है आपको bank में जो है यहाँ पर submit करवाने पड़ेगे जो 500 जो fees है वो निकालने पड़ेगी यहाँ पर आपको bank detail जो है दी हुई है जो कि SPU मंडी उनका account number और IFSC जो code है वो दिया है तो यहाँ fees जो है bank में करवा ले अपनी submit जिसने migration करवानी है बाकि अगर form की बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले name आएगा फिर father name आएगा then mother name आएगा और registration number जो SPU में आपको issue किया है SPU के दवारा वो यहाँ पर fill करना है next हम बात करेंगे यहाँ एक institute जिसमें अभी आप currently bead कर रहे हो वो और अगर आप first semester से migrate हो के second semester में दूसरे college के लिए कर रहे हैं तो यहाँ पर first semester अपनी class डालोगे then किस college में आप हो current उस college में और जहाँ पर जाना है उस college के लिए जिसमें migration करवानी है उस college को यहाँ पर fill करना है उस college का नाप यहाँ पर साथ में बोला कि दीजन देना आपको कि migration आप क्यों करवा रहे है उसको भी आपको यहाँ पर fill करना है last में यहाँ पर लिखा है कि जो आपका examination होगा जो last आपने जिससे अगर आप first semester से second semester के लिए migration किसी और college में करवा रहे है तो आपको यहाँ पर लिखना है कि आप first semester में आपने 2023 में जो भी आपका roll number था result था हो यहाँ पर आपको सब कुछ fill करना है और district की से district से आपने exam जो आप दिया था और यहाँ पर signature और यह सब कुछ यहाँ पर दिया है और आपको मैंने bank की जो detail वगएर वो तो बताई दी यहाँ पर लिखा भी है आपको finance officer SPU यहाँ पर अपना जो है जो भी आपको फीस है जमा करवानी है और साथ में इन्होंने कहा है कि जब भी आप वो फीस जमा करवाते हो वहां से आपको receipt मिलेगी और यह जो फॉर्म है इसको फील करके जो आपको इसको यहाँ पर जो यह एड्रेस दिया है सर्दार पुटेल युनिवरस्टी मंडी यहाँ पर आपको पोस्ट करना है और साथ में यह फॉर्म और वो जो receipt होगी जो फीस की receipt होगी तो इन दोनों को आपको जो है समिट करवाना है इस एड्रेस पर और आपको 15 दिन के अंदर अंदर जो है यहाँ पर अपना जिस कॉलेज से आप माइग्रेट हो रहे हैं उसमें जो है रिपोर्ट करनी होगी और यह जो आपकी माइग्रेशन यहाँ पर हो जाएगी बाकि यहाँ पर कुछ नौन इंस्ट् वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू गाईज